हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं विकास और मैं आप सभी का Knowledgebeem YouTube channel के एक नए वीडियो में पुनः स्वागत करता हूं। स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में मैं क्लास ट्वेल्व के विद्यार्थियों के लिए Pre Board Exam के लिए इंग्लिश का मॉडल पेपर लेकर आया हूं। तो यह मॉडल पेपर जो है आपके Board Exam की दृष्टि से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस पेपर का जो पैटर्न है बिल्कुल आपके Board Exam जो 2022 में होगा उसी को ध्यान में रखकर बनाया गया है। तो इस क्वेश्चन पेपर को अच्छे से समझ लीजिए, क्योंकि आपके Pre Board Exam के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आपके Board Exam की दृष्टि से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और अगर आप इस पेपर का पीडीएफ चाहते हैं तो हमारे Telegram Channel को जरूर ज्वाइन करके रखिए, क्योंकि वहां पर मैं इस क्वेश्चन पेपर का पीडीएफ आपको अवेलेबल करा दूंगा। और साथ ही साथ अगर आप इस क्वेश्चन पेपर का आंसर भी चाहते हैं तो भी मैं आपको अपने Telegram Channel पे इसका आंसर भी अवेलेबल करा दूंगा। तो हमारे Telegram Channel का जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो उसे जरूर आप लोग सब्सक्राइब करें Telegram Channel को, और वहां पर आपको इस क्वेश्चन पेपर का पीडीएफ भी देखने को मिल जाएगा। और साथ ही साथ अगर आप अच्छे से इंग्लिश की तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे Mobile Application Knowledgebeem को प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लीजिएगा। मात्र तीन एमबी का एप्लीकेशन है, उसका भी लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और साथ ही साथ अगर इंग्लिश ग्रामर का कंप्लीट प्रिपरेशन चाहते हो तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में भी चेक कीजिए, और इंग्लिश टेक्स्ट बुक का प्रिपरेशन जो है आपका हमारे चैनल पे कंटिन्यू है, तो हमारे चैनल के साथ बने रहें और आप आसानी से हमारे इस चैनल की मदद से इंग्लिश का कंप्लीट प्रिपरेशन कर सकते हैं Board Exam 2022 के लिए। तो चलिए बगैर समय वेस्ट किए मैं आपको इस क्वेश्चन पेपर को अच्छे से स्पष्ट कर देता हूं, और इस क्वेश्चन पेपर को आप अच्छे से समझ लीजिएगा, क्योंकि Board Exam में सेम इसी तरह का आपको क्वेश्चन पेपर देखने को मिलेगा। पैटर्न पेपर का बिल्कुल इसी तरह का रहेगा Board Exam में, केवल क्वेश्चन थोड़े से डिफरेंस आपको देखने को मिल सकते हैं। इस वजह से इस पेपर को अच्छे से समझ लीजिए और इसी पेपर के अकॉर्डिंग अपना प्रिपरेशन करें, ताकि आप Board Exam में अच्छे मार्क्स गेट कर सके इंग्लिश के क्वेश्चन पेपर में। तो चलिए मैं आपको ये क्वेश्चन पेपर अच्छे से स्पष्ट कर देता हूं। तो पेपर का इंटरफेस कुछ इस तरह से आपको Board Exam में देखने को मिलेगा। सबसे पहले पेपर में आपको अपना अनुक्रमांक फिलअप करना है, उसके बाद आपको अपना नाम फिलअप करना है, इसके बाद पेपर का एक कोडिंग है। इसके बाद देख सकते हैं सन 2022 के लिए यह प्री बोर्ड का इंग्लिश का मॉडल पेपर है कक्षा बारह के लिए। टोटल पूर्णांक आपका हंड्रेड है और समय आपको तीन घंटे पंद्रह मिनट दिया जाता है, जिसमें कि स्टार्टिंग के पंद्रह मिनट आपको क्वेश्चन पेपर पढ़ने के लिए निर्धारित रहता है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो क्वेश्चन पेपर में आपको कुछ निर्देश दिखाई देगा। तो यहाँ पर पहला निर्देश यह है कि यह जो क्वेश्चन पेपर है आपका चार सेक्शन में बटा है, section A, section B, section C और सेक्शन डी में। और दूसरा निर्देश है कि सारे सेक्शंस के जो प्रश्न है वो अनिवार्य हैं, आपको करने ही करने हैं। आपका सेक्शन ए से क्वेश्चन पेपर स्टार्ट होता है। सेक्शन ए में रीडिंग से संबंधित आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो इसमें जो पहला क्वेश्चन है करा है कि read the following passage and answer the question that follow, अर्थात आपको ये नीचे जो आ रहा है पैसेज है इसे पढ़ना है और पढ़ने के बाद इस पैसेज के नीचे जो प्रश्न आएंगे उनका आपको उत्तर देना होगा। तो यह एक अनसीन पैसेज है, अर्थात आपको यह रीडिंग में जो पहला क्वेश्चन देखने को मिलता है वह एक अनसीन पैसेज होता है। इसे आपको पढ़ने के बाद, इस पैसेज को पढ़ने के बाद आपको नीचे जो प्रश्न दिखाई देंगे उन प्रश्नों का उत्तर इसी पैसेज के आधार पर देना होता है। तो यह जो आपका पैसेज है यह आपको पैराग्राफ के रूप में देखने को मिल सकता है। तो देख सकते हैं इस तरह से यह पैसेज है, इसे अच्छे से आप पढ़िए और पढ़ने के बाद जो नीचे क्वेश्चन आएंगे उन प्रश्नों का उत्तर इसी पैसेज के आधार पर आपको देना होगा। ठीक है, तो मैं जल्दी से आपको यह पैसेज दिखा देता हूँ, आप वीडियो को रोक कर अच्छे से पढ़ लीजिएगा। और साथ ही साथ मैं आपको एक चीज़ और बता देना चाहता हूँ कि अगर आप अनसीन पैसेज सॉल्व नहीं कर पाते हैं तो हमारे चैनल के वीडियोस में जाकर चेक करें तो अनसीन पैसेज को कैसे सॉल्व करते हैं, इसका मैंने वीडियो आपको ऑलरेडी अवेलेबल कराया हुआ है। तो यह हमारा पैसेज हो गया। इसके बाद इस पैसेज से आधारित देख सकते हैं यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है। तो आपका ए बी सी यहाँ पर देख सकते हैं क्वेश्चन पूछा गया है। ए वाला क्वेश्चन ये आपका तीन नंबर का होगा, बी वाला क्वेश्चन भी आपका तीन नंबर का है और सी वाला क्वेश्चन भी आपका तीन नंबर का है। और इन सब के जो उत्तर हैं आपको उसी पैसेज के आधार पर देना है। इसके बाद आपका जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का डी वाला देख सकते हैं क्वेश्चन किस तरह से पूछा गया है, इसका भी उत्तर आपको उसी पैसेज के आधार पर देना है। और ई के अंतर्गत पहला, दूसरा, तीसरा करके तीन प्रश्न पूछा गया है और यह हर एक प्रश्न इसमें जो है एक एक नंबर का है। ठीक है, तो समझ लीजिए किस तरह से पूछा गया है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और अगर आप कमेंट करते हैं या फिर हमारे Telegram Channel से ज्वाइन करते हैं तो वहाँ पर मैं इस क्वेश्चन पेपर का आपको आंसर भी अवेलेबल करा दूंगा। ठीक है, तो यह हो गया आपका इस तरह से क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के अंतर्गत आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा। कुल पंद्रह नंबर का जो है क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के अंतर्गत पूछा जाएगा जो आपका रीडिंग से संबंधित है। इसके बाद आपका सेक्शन बी स्टार्ट होता है जिसमें कि राइटिंग से संबंधित आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो सेक्शन बी जो है क्वेश्चन नंबर दो से प्रारंभ हो रहा है। तो कह रहा है कि write an article on any one of the following topics in about 100 to 150 words. अर्थात आपको यहाँ पर ए बी सी करके तीन टॉपिक दिखाई दे रहा है जिन पर कि आपको 100 से लेकर 150 शब्दों में आर्टिकल लिखना है। और अच्छे से अगर आप आर्टिकल लिखते हैं 100 से 150 शब्दों के बीच में तो आपको 10 नंबर मिलेगा। और इन सारे टॉपिक्स पर मैंने ऑलरेडी आपको ऐसे जो कि प्रोवाइड किया है, अगर आप उसी ऐसे को थोड़ा सा छोटे में लिख देंगे तो आर्टिकल का रूप ले लेगा। ठीक है, तो इन सब पे मैंने वीडियो बनाया हुआ है, मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर चेक कीजिए ऐसे में, तो आपको इन सारे टॉपिक्स पर वीडियो देखने को मिल जाएगा काफ़ी सिंपल वर्ड्स में। ठीक है, और कोविड नाइन्टीन अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर जो तीसरा है वह देख सकते हैं, यहाँ पर आपको एडिटर के लिए जो है पत्र लिखने के लिए है। तो कह रहा है कि write a letter to the editor of a local newspaper describing the problem of air and water pollution. यानी आपको एक स्थानीय समाचार पत्र के संपादक को एक पत्र लिखना है वायु और जल प्रदूषण की समस्या के बारे में। ठीक है, तो यह आपका जो है क्वेश्चन नंबर थर्ड में आपका दस नंबर का प्रश्न पूछा जाएगा। इसमें अथवा करके एक और प्रश्न है जो कि आपका कंप्लेन लेटर लिखने के लिए है। तो इसमें मैंने क्वेश्चन लिखा है write a letter to the district magistrate complaining of the blowing of loud speaker till late night disturbing the neighbourhood in their sleep and studies. यानी आपको जिला अधिकारी को जो है एक शिकायत पत्र लिखना है। देर रात तक लाउड स्पीकर बजाने, यानी देर रात तक लाउड स्पीकर बजाया जा रहा है, उसी की शिकायत करते हुए आपको जिला अधिकारी को जो है एक कंप्लेन यानी कि एक शिकायत पत्र लिखना है, जिससे कि जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है वह कोई एक्शन ले। जो पड़ोस में आपके, जो पड़ोस में रह रहे लोग हैं उनको अपनी नींद और अपने अध्ययन में समस्या हो रही है, तो देर तक जो लाउड स्पीकर बाहर बजाया जा रहा है उसी के, उसी का शिकायत करते हुए आपको जिला अधिकारी को जो है एक पत्र लिखना है, ठीक है। तो यह आपका अथवा करके तीसरे में पूछेगा क्वेश्चन, इसमें से केवल एक करना होगा और आपको इसके लिए दस नंबर मिलेगा। इसके बाद आपका सेक्शन सी जो है वही स्टार्ट हो रहा है, इंग्लिश ग्रामर से संबंधित इसमें क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो क्वेश्चन नंबर फोर से स्टार्ट हो रहा है, तो कह रहा है कि choose the correct option to answer the following questions, यानी आपको सही ऑप्शन का चुनाव करना है जो नीचे आ रहे प्रश्न हैं। इसमें कुल आपको दस नंबर का प्रश्न दिखाई देगा। तो इसमें ए वाला प्रश्न है that is difficult to believe is called, जो कि विश्वास करना मुश्किल होता है उसे कहा जाता है। तो कौन सा ऑप्शन सही है उसी का आपको चुनाव करना है। इसके बाद बी वाला जो आपका प्रश्न है वह कह रहा है the phrase to and fro means, यानी टू और फ्रो का मतलब क्या होता है। तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिखाई दे रहा है, सही ऑप्शन का आपको चुनाव करना है। इन सारे टॉपिक्स पर वीडियो हमारे चैनल पे अवेलेबल है, आप जरूर एक बार चेक कीजिएगा प्लेलिस्ट में जाकर। इसके बाद आपका सी वाला प्रश्न देख सकते हैं किस तरह से है, the synonyms of कॉन्फेसिस, यानी कॉन्फेस का पर्यायवाची शब्द है। तो इसमें चार ऑप्शन है, सही ऑप्शन का आपको चुनाव करना है। इसके बाद डी वाला प्रश्न है one should do his duty, यानी किसी को भी अपना कर्तव्य करना चाहिए। Which word in this sentence is an error, यानी इस वाक्य में किस शब्द में गलती है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिखाई दे रहा है, उसी में से सही चुनाव करना है। इसके बाद आपका पांचवा प्रश्न है the antonyms of compare, यानी कंपेयर का विलोम शब्द है। तो ये चार ऑप्शन इसमें भी दिखाई दे रहा है, सही ऑप्शन का आपको चुनाव करना है। तो इसका मतलब पांच बहुविकल्पी प्रश्न आपका आएगा ग्रामर से, जो कि आपके सेक्शन सी में है, ठीक है। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर फाइव का जो ए है, कह रहा है कि change any one of the following sentences into indirect form of speech. आपको इनडायरेक्ट, इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है। पहला दूसरा करके दो डायरेक्ट नरेशन दिया गया, जिसमें से केवल एक ही को आपको इनडायरेक्ट नरेशन में चेंज करना होगा और ये आपका दो नंबर का होगा। इसके बाद बी वाले में आपको, अ, combine any one of the following as directed, यानी कि जैसा निर्देश दिया गया है किसी एक को आपको कंबाइन करना है। पहला दूसरा करके दो आपको सिंथेसिस से संबंधित प्रश्न दिखाई दे रहा है, तो इन चाहे आप पहला कीजिए चाहे दूसरा कीजिए, एक को करना है आपको। और देख सकते हैं पहला वाला आपको कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनाना है, दूसरा वाला आपको सिंपल सेंटेंस बनाना है। तो केवल एक ही का आपको उत्तर लिखना है। और ऑलरेडी हमारे चैनल पे सिंथेसिस का कंप्लीट प्रिपरेशन है, आप जरूर एक बार प्लेलिस्ट में चेक कीजिए।
इसके बाद सी वाला आपका जो है देख सकते हैं, करा कि change any one of the following as directed, यानी जैसा निर्देश दिया गया है वैसे आप बदलिए या चेंज कीजिए किसी एक को। तो यह पहला दूसरा करके दो प्रश्न आपको दिखाई दे रहा है, तो यह आपका ट्रांसफॉर्मेशन से है। तो पहले वाले को पैसिव वॉइस में चेंज आपको चेंज करना है, दूसरे वाले को कंपैरेटिव डिग्री में चेंज करना है। तो किसी एक को आपको आंसर के, आंसर के रूप में लिखना है, चाहे पहला कीजिए या फिर दूसरा कीजिए। इसके बाद आपका डी वाला प्रश्न जो है आपका सिंटेक्स से है, करा है correct any one of the following sentences, यानी आ रहे वाक्यों में से किसी एक को आपको सही करना है। पहला दूसरा करके दो सेंटेंस दिया गया है, केवल एक सेंटेंस को आपको सही करना है। तो अगर आप सिंटेक्स अच्छे से पढ़े होंगे तो आसानी से समझ पा रहे होंगे, ठीक है। और इसके बाद ई वाला जो आपका प्रश्न है, करा use any one of the following pairs of words in in your own sentences to make the differences in their meanings clearly. यहाँ पर आपको शब्दों का एक पेयर दिखाई दे रहा है, जोड़ा दिखाई दे रहा है पहला दूसरा करके, तो इसमें से केवल एक ही, केवल एक का ही आपको जो है वाक्य में अपने प्रयोग करना है ताकि उनकी जो मीनिंग में डिफरेंसेस है, भिन्नता है, वह स्पष्ट हो जाए, ठीक है। वाक्य में प्रयोग करना है होमोफोन से है, और इस टॉपिक पर भी मैंने कंप्लीट वीडियो बनाया है, हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर आप चेक कर सकते हैं। तो कुल टोटली मिलाकर कहा जाए तो सेक्शन सी में जो आपका ग्रामर से है उसमें 10 क्वेश्चन में से 5 बहुविकल्पी होगा और 5 आपको लिखना होगा, अर्थात आपको उसका आंसर लिखना होगा। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर 6 आता है, जिसमें कि आपको एक हिंदी का पैसेज दिया जाएगा जिसे कि आपको इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है। अगर सही ढंग से करते हैं तो इसके लिए आपको 5 नंबर मिलेगा। अगर आप हिंदी से इंग्लिश में बिल्कुल भी ट्रांसलेट नहीं कर पाते हैं तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में चेक कीजिए, आपको हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेट करने का एक प्लेलिस्ट देखने को मिल जाएगा, जिनकी मदद से आप आसानी से काफ़ी हद तक अच्छे से हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेट करना सीख सकते हैं। इसके बाद आपका सेक्शन डी स्टार्ट होता है, जिसमें कि लिटरेचर से संबंधित आपको प्रश्न दिखाई देगा, अर्थात इंग्लिश टेक्स्ट बुक से। तो क्वेश्चन नंबर 7 से स्टार्ट हो रहा है, तो कह रहा है answer the following question in about 40 words each, यानी नीचे आ रहे प्रश्नों में से प्रत्येक का उत्तर आपको लगभग 40 शब्दों में देना है। तो यहाँ पर पहला वाला ए वाला क्वेश्चन देख सकते हैं, इसमें अथवा करके भी आपको प्रश्न दिखाई दे रहा है, तो चाहे अथवा वाला कीजिए या फिर ऊपर जो ए करके है उसका आंसर दीजिए। तो अगर आप सही ढंग से देंगे तो 4 नंबर मिलेगा। बी वाला अगर आप बी वाले में भी क्वेश्चन में भी आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है, चाहे ऊपर वाला कीजिए या फिर अथवा वाला कीजिए तो भी आपको 4 नंबर मिलेगा। अर्थात यह इंग्लिश प्रोज से आपका जो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन देखने को मिल रहा है, इसमें आपको कुल 4 प्रश्न दिखाई देगा, अर्थात अथवा करके, जिसमें से 2 ही को आपको आंसर के रूप में लिखना होगा। और ऑलरेडी मैंने इंग्लिश शॉर्ट जो आपका इंग्लिश प्रोज का शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है उन, उनको अवेलेबल कराया हुआ है लेसन 3 तक, तो उसे आप जरूर हमारे चैनल पे जाकर देखें, ठीक है। इसके बाद जो आपका क्वेश्चन नंबर 8 है, यह भी आपके इंग्लिश प्रोज से है। इसमें आपको ए बी करके दो प्रश्न दिखाई दे रहा है, जिसमें से केवल एक ही का उत्तर आपको लगभग 80 शब्दों में लिखना है। अगर आप सही ढंग से लिखते हैं तो इसके लिए आपको 7 नंबर मिलेगा। तो ऑलरेडी हमारे चैनल पे जो है आपके 3 लेसन जो है इंग्लिश प्रोज के, उनके कंप्लीट प्रिपरेशन कराया गया है, तो आप ज़रूर इस टॉपिक को भी तैयार करें, ठीक है।
इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर नाइन में आपको इंग्लिश पोएट्री से क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। इसमें आपको एक स्टेंजा दिया गया है, देख सकते हैं चार लाइन का यह स्टेंजा दिया गया है और इस स्टेंजा को आपको पढ़ने के बाद जो नीचे प्रश्न पूछे गए हैं ए बी सी करके, इनका उत्तर आपको इसी ऊपर दिए गए स्टेंजा के आधार पर देना है। अगर सही ढंग से देंगे तो हर प्रश्न के लिए आपको दो नंबर अर्थात कुल छः नंबर का आपका यह क्वेश्चन नंबर नाइन है, ठीक है। तो ऑलरेडी हमारे चैनल पे जो है आपकी इंग्लिश पोइट्री का भी जो थ्री सॉरी फोर पोएम है उनका प्रिपरेशन कराया गया है, तो आप ज़रूर जाकर हमारे चैनल पे चेक कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर जो टेन है, इसमें देखिए अभी आपका इंग्लिश पोइट्री से है, इसमें आपको ए बी सी करके तीन पोयम दिया गया है, जिसमें से केवल एक पोयम पर आपको सेंट्रल आइडिया लिखना है। और ऑलरेडी हमारे चैनल पे जो है इन सारे कविता पर यानी इन सारे पोएम्स पर सेंट्रल आइडिया अवेलेबल है, आप ज़रूर एक बार जाकर चेक करें। बहुत ही सिंपल वर्ड्स में मैंने आपको अवेलेबल कराया हुआ है। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर जो इलेवन है या आपका इंग्लिश सप्लीमेंट्री से है, इसमें भी आपको आ, देख सकते हैं ए बी करके दो प्रश्न दिखाई देगा, जिसमें से कि जो आपका क्वेश्चन इलेवन का ए है इसमें आपको अथवा करके प्रश्न दिखाई दे रहा है, अर्थात इसमें आपको दो प्रश्न देखने को मिल रहा है, जिसमें से केवल एक ही प्रश्न का आपको उत्तर देना है, चाहे आप ए वाला करें या फिर उसमें जो अथवा करके दिया है वह करें। और सही ढंग से अगर आप उत्तर देते हैं तो इसके लिए आपको चार नंबर मिलेगा। और इसमें जो बी वाला है इसमें भी देख सकते हैं आपको दो प्रश्न अथवा करके दिखाई दे रहा है, तो इसमें से कोई एक करेंगे तो आपको चार नंबर इसके लिए भी मिलेगा। अर्थात कुल आठ नंबर का क्वेश्चन नंबर आपका इलेवन है, जो कि इंग्लिश सप्लीमेंट्री से है, और इसमें आपको जो हर एक प्रश्न का उत्तर लगभग चालीस शब्दों में देना है। इसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर बारह जो है यह भी आपकी इंग्लिश सप्लीमेंट्री से है, इसमें भी ए बी करके दो प्रश्न दिखाई दे रहा है, जिसमें से केवल एक का उत्तर आपको लगभग अस्सी शब्दों में लिखना है। सही ढंग से अगर आप लिखेंगे तो इसके लिए आपको सात नंबर मिलेगा। तो इंग्लिश सप्लीमेंट्री का भी हमारे चैनल पे ऑलरेडी दो लेसन का कंप्लीट प्रिपरेशन कराया गया है, जाकर चैनल पे आप जरूर वीडियो को वॉच कर लें ताकि आप अच्छे से तैयारी कर सकें। तो स्टूडेंट्स यह था आपका Pre Board Class 12 के विद्यार्थियों के लिए इंग्लिश के पेपर का मॉडल, यानी कि इंग्लिश का मॉडल पेपर। और अच्छे से मैंने आपको स्पष्ट करने का प्रयास किया कि किस तरह से बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन जो है आपके इंग्लिश के क्वेश्चन पेपर में रहेंगे, किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, और सेम ऐसा ही जो है पेपर का पैटर्न बोर्ड एग्जाम में भी होगा और प्री बोर्ड में भी सेम ऐसा ही होगा। तो यह काफ़ी इंपॉर्टेंट पेपर है, तो इसे अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। और इस पेपर का पीडीएफ जो है मैं अपने Telegram Channel पे अवेलेबल करा दूंगा, तो आप उसे ज़रूर ज्वाइन करके रखें। और इसका आंसर भी वहीं पर मैं अपने Telegram Channel पे अवेलेबल कराऊंगा, तो ज़रूर उसे आप ज्वाइन कर ले Telegram Channel को, जिसका लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और अपने उन फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा जिनके लिए वीडियो यूजफुल हो सकता है। और साथ ही साथ चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ऑल को दबा दीजिएगा ताकि आपको हमारे सारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much watching this video.